Good morning. Today is 1st of May 2017 and we are going to discuss the articles of the Hindu. सबसे पहले नजर डालते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला जो आर्टिकल है इंडिया और श्रीलंका के रिलेशंस के बीच का आर्टिकल है। पिछले दो सालों में इंडिया और श्रीलंका के संबंधों में काफी इंप्रूवमेंट हुई है। जब से सिरिसेना सत्ता में आए थे 2015 के बाद में काफी सारे एग्रीमेंट्स हुए हैं एनर्जी और इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड। तो ये आर्टिकल, इस आर्टिकल को हम डिस्कस करेंगे। आएंगे साइड की ओर। ये आर्टिकल भी श्रीलंका का एक आर्टिकल है। 2009 में एक सिविल वार हुआ था श्रीलंका के अंदर में। उस समय श्रीलंकन आर्मी और दूसरी जो वहां की अथॉरिटीज हैं काफी सारा लैंड ग्रैब कर लिया था वहां पर जो तमिल और मुस्लिम माइनॉरिटीज हैं उनका। अभी आठ साल हो गए उस वार को, लेकिन अभी भी तमिल और मुस्लिम माइनॉरिटीज को अपनी भूमि, अपनी जमीन वापस नहीं मिल पाई है। इवन जिनको अपनी जमीन वापस मिली है उनको भी काफी तरह के इश्यूज का सामना करना पड़ रहा है। तो जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस आर्टिकल से हम एक्सट्रैक्ट करेंगे और इन दोनों आर्टिकल्स को कंबाइन करके पढ़ेंगे। नीचे का जो आर्टिकल है ट्रंप, ट्रंप ने काफी सारे स्टेप्स उठाए हैं यूएस इकोनॉमी को रिवाइव करने के लिए। तो देखिए जो स्टेप्स उन्होंने उठाए हैं वो तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हम एक प्रकार से इकोनॉमी के दृष्टिकोण से इस आर्टिकल में से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स एक्सट्रैक्ट करेंगे कि अगर कोई इकोनॉमी रिसेशन में हो तो कैसे उसको रिवाइव किया जा सकता है। आएंगे बीच की ओर। यहाँ पे जो मेन आर्टिकल है कश्मीर के ऊपर आर्टिकल है, राधा कुमार द्वारा लिखा गया आर्टिकल है, काफी इंपॉर्टेंट और अच्छा आर्टिकल है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को एक्सट्रैक्ट करेंगे इस आर्टिकल से। नीचे का जो आर्टिकल है Real Estate Act से रिलेटेड आर्टिकल है, तो इसमें भी इसके क्या बेसिक पॉइंट्स हैं, क्या फायदा होगा, अब इस एक्ट को इंप्लीमेंट किया जा रहा है स्टेट्स द्वारा, तो इस आर्टिकल को भी हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे जो साइड में आर्टिकल है the Hindu का इंटरनल आर्टिकल है कि कौन से आर्टिकल्स को इन्होंने प्रायोरिटी दी, किसको नहीं दी, तो वो सब बातें हर मंडे को आती हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है। ये जो आर्टिकल है ये भी बुक से रिलेटेड है। आईएसआईएस क्यों आया, कैसे उन्होंने इतनी इंपॉर्टेंस पाई, कैसे हाईलाइट हुआ इतना ज़्यादा, कैसे उन्होंने पावर ग्रैब करी, उसके बारे में एक बुक लिखी गई है। तो पॉइंट्स कुछ नहीं है, बुक के बारे में थोड़ा बहुत बताया गया, इंपॉर्टेंट नहीं है ये। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले इंडिया और श्रीलंका के रिलेशंस के बीच का जो आर्टिकल है उससे रिलेटेड। देखिए कंटेक्स्ट ये है, श्रीलंका के जो प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री की बात यहाँ पे हो रही है और प्रेसिडेंट की नहीं हो रही। प्रेसिडेंट फिलहाल इनके हैं सिरिसेना, प्रधानमंत्री हैं श्रीलंका के वो हैं रानिल विक्रमसिंघे। इनकी मुलाकात हुई पिछले हफ्ते हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ में। तीसरी विजिट थी 2015 से जब से ये चुने गए थे श्रीलंका के प्रधानमंत्री विक्रमसिंघे। तीन बार ये इंडिया में आ चुके हैं, तीसरी मुलाकात इनकी थी भारत के प्रधानमंत्री के साथ में। तो थोड़ा देखिए बैकग्राउंड में हम जाते हैं। इससे पहले देखिए राष्ट्रपति की अगर बात करें, अभी तो फिलहाल सिरिसेना प्रेसिडेंट हैं, उससे पहले राजपक्षे यहाँ के प्रेसिडेंट थे श्रीलंका के। इनके कार्यकाल के दौरान में लिट्टे के अगेंस्ट में वार छेड़ा श्रीलंका ने में 2009 में ये वार स्टार्ट हुआ था। तो उस समय काफी आरोप लगे थे कि ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हुआ तमिल माइनॉरिटीज के खिलाफ में। तो एक इमोशनल इश्यू है क्योंकि काफी बड़ी संख्या में तमिल्स हमारे भारत के एक राज्य तमिलनाडु में रहते हैं, तो इमोशनल कनेक्ट है वहां पे तमिल माइनॉरिटीज के बीच में और हमारे देश में जो तमिल्स रहते हैं तमिलनाडु में उनके बीच में एक इमोशनल कनेक्ट है।
तो काफ़ी एक प्रकार से रिलेशंस थे उनके बीच में तलखी आई, क्योंकि काफ़ी ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हुआ वहाँ पे तमिल्स के खिलाफ में। और उसके बाद में देखिए चाइना कार्ड भी श्रीलंका बार बार प्ले करता था जब इनका कार्यकाल था महिंद्रा राजपक्षे का। दो बार न्यूक्लियर सबमरीन्स भी आई वहाँ पे श्रीलंका के वाटर में और काफ़ी सारे जो रिलेशंस थे श्रीलंका के साथ में काफ़ी इंप्रूवमेंट हुई और भारत के काफ़ी कंसर्न्स थे इन इश्यूज पर। तो और भी काफ़ी सारे कारण थे, जैसे फिशरमैन इशू था जो आज भी एक प्रकार से काइंड ऑफ तलखी बार बार लेके आता है भारत और श्रीलंका के बीच में। तो इन इश्यूज के बीच में भारत और श्रीलंका के रिलेशंस राजपक्षे के समय काफ़ी खराब हो गए थे। तो इस बाद में 2015 में वहां पे इलेक्शन हुआ और सिरिसेना की गवर्नमेंट आई और कहा तो ऐसा भी जाता है कि सिरिसेना के चुने जाने में इंडिया का भी एक रोल है। इंडिया की जो एजेंसीज हैं उन्होंने एक रोल प्ले किया था ताकि सिरिसेना सत्ता में आए और वो रिलेशंस अच्छे करें भारत और श्रीलंका के बीच में। ये देखिए, तो अब क्या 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 कुछ हो रहा है, कैसे रिलेशंस अच्छे हैं वो देख लेते हैं, क्या क्या पॉजिटिव हो रहा है। देखिए पार्टनरशिप जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथन हुई है इकोनॉमिक और डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को लेके। और एनर्जी और इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की जाए तो देखिए काफ़ी सारे स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स भी स्टैब्लिश किए गए हैं। भारत काफ़ी सारे स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स पर काम कर रहा है श्रीलंका के अंदर में। और जो देखिए यहाँ पे एक ईस्टर्न कोस्ट पे, श्रीलंका के ईस्टर्न कोस्ट पे एक जगह है ट्रिनकोमेली, यहाँ पे ये जगह है देखिए, यहाँ पे एक वर्ल्ड वार सेकंड के दौरान में एक स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व्स का प्रोजेक्ट था, अब उसे फिर से रिवाइव किया जा रहा है। और वहां पे देखिए अब जब से 2015 से सिरिसेना वहां पे सत्ता में आए हैं तो इंडिया ने अपने कंसर्न्स रजिस्टर करवाए, कहा कि देखिए तमिल माइनॉरिटीज के खिलाफ में इतना ज़्यादा शोषण हुआ है, उनको उनके राइट्स मिलने चाहिए, उनको उनकी ज़मीन मिलनी चाहिए। तो बाद में सिरिसेना की गवर्नमेंट ने कहा था कि ठीक है, हम कॉन्स्टिट्यूशन यानी श्रीलंका के संविधान में चेंज करने जा रहे हैं ताकि तमिलियंस को वहां पे तमिल माइनॉरिटीज को उनके राइट्स मिले। तो देखिए काम तो हुआ है लेकिन उस स्पीड से नहीं हुआ जितना होना चाहिए था। एक प्रॉमिस, एक वादा किया गया था कि वो संविधान में चेंज करके जल्द से जल्द पॉलिटिकल राइट्स देंगे वहां पे जो माइनॉरिटी सिटीजन्स हैं उनको। उसके अलावा देखिए इंडिया ने 2.6 बिलियन डॉलर्स डेवलपमेंट असिस्टेंस देने की बात कही है श्रीलंका को। तो ये सारे पॉजिटिव्स जो कि फिलहाल दो, पिछले दो सालों में हुआ है इंडिया और श्रीलंका के बीच में। <clears throat> तो देखिए बात ये उठती है कि काफ़ी कुछ हुआ है इकोनॉमिक और जो सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं उनको लेकर, लेकिन पॉलिटिकल मैटर्स पर ज़्यादा बात नहीं हुई है। जैसे हमने कहा कि काफ़ी कुछ होना चाहिए था, काफ़ी कुछ राइट्स देने चाहिए थे श्रीलंका की गवर्नमेंट को, वो अभी तक नहीं दिए हुए हैं, दिए हैं श्रीलंका ने। तो कौन कौन से ऐसे पॉलिटिकल मैटर्स हैं जिन पे बातचीत हो सकती थी, जिन जिन पे श्रीलंका की गवर्नमेंट काफ़ी कुछ कर सकती थी और इंडिया के कंसर्न्स को एड्रेस कर सकती थी। देखिए सिविल वार के दौरान में काफ़ी जो वहाँ पे तमिल माइनॉरिटीज़ हैं वो डिसअपियर हुए और काफ़ियों को एक प्रकार से बिना किसी ट्रायल के सजा भी हुई, जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स आप इन्हें कह सकते हैं, बिना ट्रायल के उनको कैद करके रखा गया। तो इन सब मुद्दों पर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्टेप्स नहीं लिए गए हैं फिलहाल श्रीलंका की गवर्नमेंट के द्वारा। और जो लैंड उनका ग्रैब किया गया था श्रीलंकन आर्मी ने, जब वार चल रहा था तो श्रीलंकन आर्मी ने काफ़ी सारा लैंड ग्रैब किया था वहाँ पे तमिल और मुस्लिम माइनॉरिटीज़ हैं उनका, लेकिन अभी भी उनको उनकी ज़मीन वापस नहीं मिली है और इवन जिनको मिली है वो काफ़ी सारे इश्यूज हैं जो हम अगली स्लाइड में डिस्कस करेंगे।
उससे पहले देखिए इस आर्टिकल का एक वे फॉरवर्ड डिस्कस कर लेते हैं। वे फॉरवर्ड तो यही कहता है कि देखिए जब तक आप पॉलिटिकल मैटर्स को डिस्कस नहीं करोगे, इन पे आप सॉल्यूशंस नहीं लेके आओगे, तो लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी नहीं पाई जा सकती। तो इंडिया बहुत ज़्यादा एनर्जी इस पे भी एक प्रकार से फोकस कर रहा है कि कैसे चाइनीज प्रेजेंस को काउंटर किया जाए श्रीलंका के अंदर में। तो इस बात पर भी ये कहते हैं कि देखिए हमें इस बात पे ज़्यादा एक प्रकार से बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहिए। श्रीलंका भी एक प्रकार से ऑटोनोमस कंट्री है, उनको भी एक पूरा राइट है कि दूसरे देशों के साथ में अपने रिलेशंस को कैसे वो ठीक करते हैं। <coughs> सॉरी। इसके अलावा देखिए कहते हैं कि आ, हमें जो नॉर्दर्न श्रीलंका है, यहाँ पे देखिए नॉर्दर्न श्रीलंका में तमिल सबसे ज़्यादा थे यहाँ पे, और एक ईस्टर्न पार्ट में हाईलाइटर दिखाता हूँ आपको, ये देखिए इस पार्ट में और इस पार्ट में तमिलियंस की संख्या काफ़ी ज़्यादा थी और सिविल वार हुआ था इन दोनों में ही हुआ था। जावना जाफना है यहाँ पे, ये गढ़ था जो इंसर्जेंसी हुई थी श्रीलंका के अंदर में। क्यों? क्योंकि देखिए ये हमारा तमिलनाडु है, तो ज़्यादातर जो तमिल्स यहाँ पे काम करने आए थे ब्रिटिश ईरा के दौरान में, तो यहाँ से यहाँ पे आए थे वो, तो इसलिए यहाँ पे तमिलियंस की संख्या ज़्यादा थी। तो आर्टिकल यह सजेस्ट करता है कि देखिए हमें श्रीलंका के नॉर्दर्न पार्ट में कुछ ना कुछ करना चाहिए ताकि यहाँ पे जो तमिलियंस हैं उनको लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज़ मिल सके, इनको रोजगार मिल सके, ताकि जो बार बार ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है फिशरमैन की, क्योंकि देखिए जो भारत के फिशरमैन हैं, तमिलनाडु के फिशरमैन हैं, काफ़ी आगे तक चले आते हैं, जिससे इनके लिए जो यहाँ के रिसोर्सेज हैं मछलियों के वो ख़त्म हो जाते हैं, तो काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है श्रीलंका के नॉर्दर्न श्रीलंका के फिशरमैन यानी यहाँ के मछुआरों को। तो इंडिया का कहना, ये आर्टिकल का कहना है कि देखिए एक तो फिशरमैन की प्रॉब्लम को सोल्व करना जरूरी है, जबकि इंडिया काफ़ी कुछ कर सकता है नॉर्दर्न श्रीलंका में इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स ला सकता है या फिर रोजगार के अवसर पैदा कर सकता है, तो इससे रिलेशंस काफ़ी अच्छे हो जाएंगे। उसके बाद क्या आता है, उसके बाद यह आता है कि देखिए पाल्क बे में यही सेम बात जो है फिशरमैन के इशू को जल्द से जल्द सोल्व करना होगा, और तो इसमें कुछ खास है नहीं। और हर एक चीज़ को इंडिया को चाइना के लेंस से नहीं देखना चाहिए और मौका देना चाहिए थोड़ा बहुत तो श्रीलंका को कि वो भी उनको, उनके पास में भी राइट्स हैं, वो भी एक सोवरेन कंट्री है, वो डिसाइड कर सकते हैं कि दूसरे देशों के साथ में वो अपने रिलेशंस कैसे रखेंगे। तो देखिए अब अगला जो आर्टिकल है, एक यानी ये आर्टिकल तो हमने पूरा पढ़ लिया, यहाँ पे देख लीजिए ये आर्टिकल हमने पूरा कवर कर लिया, और जो ये आर्टिकल है यहाँ पे उनको अपनी ज़मीन वापस नहीं मिल पाई है श्रीलंकन माइनॉरिटीज़ को, अभी तक आठ साल हो गए सिविल वार को खत्म हुए, उससे रिलेटेड ये आर्टिकल है। तो क्या कुछ इंपॉर्टेंट है इस आर्टिकल से, चलिए डिस्कस करते हैं। यहाँ पे देखिए सिविल वार हुआ और काफ़ी लैंड ग्रैब किया गया श्रीलंकन आर्मी ने वहाँ पे, और उन्होंने श्रीलंकन आर्मी ने अपने अपने बेसिस बनाए वहाँ के नॉर्दर्न और ईस्टर्न प्रोविंस में। लेकिन अब लगातार देखिए प्रोटेस्ट हो रहा है वहाँ पे तमिल और मुस्लिम माइनॉरिटीज़ के द्वारा, और अब जाके थोड़ा बहुत लैंड श्रीलंकन आर्मी ने वहाँ पे वापस किया है, थोड़ा बहुत, वो भी अभी भी कुछ यानी ज़्यादातर आप कह सकते हैं कि ऐसा लैंड है उन्होंने अभी तक वापस नहीं किया है। एक कम्युनिकेशन नहीं है गवर्नमेंट और माइनॉरिटीज़ के बीच में वहाँ पे। कम्युनिकेशन कहने का मतलब यह है कि काफ़ी कुछ एश्योरेंस तो देती है श्रीलंका की सरकार कि हम आपकी ज़मीन वापस कर देंगे, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है। जो अप्रोच है वो पीस मिल और जो है वो एड होक अप्रोच है। काइंड ऑफ एक, एक प्रॉपर स्ट्रेटजी नहीं है, कुछ प्रॉपर टाइमलाइन नहीं है कि कैसे वो लैंड लौटाने जा रहे हैं, क्या कुछ होगा। और देखिए दूसरी बात यह कि पॉपुलेशन तो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गई है। आज 20 साल हो चुके हैं जब वो डिस्प्लेस हुए थे, जब उनका लैंड कैप्चर किया गया था। सिविल वार को तो 8 साल हुए हैं, लेकिन उन्नीस सौ छियानवे से डिस्प्लेस होने स्टार्ट हो गए थे। तो उस समय से अभी तक पॉपुलेशन, जनसंख्या काफ़ी बढ़ गई है, लेकिन लैंड जो दे रही है वो श्रीलंका की गवर्नमेंट काफ़ी कम दे रही है। इवन जो गांव, मान लीजिए इस गांव में ज़मीन है तमिल माइनॉरिटीज़ की, तो अब देखिए 20 साल बाद तो उनको उनकी ज़मीन बल्कि ज़्यादा मिलनी चाहिए, लेकिन श्रीलंकन गवर्नमेंट क्या कर रही है कि जो आसपास की ज़मीन है उन गाँव में जहां लैंड कैप्चर किया गया था उन आसपास की ज़मीन को फॉरेस्ट रिजर्व घोषित किया जा रहा है। फॉरेस्ट रिजर्व घोषित होने के बाद में वो आसपास की ज़मीन तमिल और मुस्लिम माइनॉरिटीज़ को नहीं मिल सकती। तो यही एक प्रकार से एक मेजर रीज़न ये भी है कि पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। इवन अगर मान लीजिए ज़मीन वापस मिल भी गई, मान लीजिए आपकी ये ज़मीन है, पहले आपकी ज़मीन काफ़ी विकसित थी, यहाँ पर आप खेती करते थे, लेकिन अब देखिए अब अगर वो ज़मीन वापस मिल भी गई तो आसपास तो अब उजाड़ है, आसपास कुछ खेत नहीं है, आसपास कुछ ट्रीज नहीं है, कुछ पानी नहीं है, सैनिटेशन की व्यवस्था नहीं है, तो ये इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, तो ज़मीन वापस भी मिल गई तो उसका क्या मतलब है जब आपको बेसिक एमिनिटीज़ नहीं मिलेंगी, बेसिक जन सुविधाएं नहीं मिलेंगी, तो एटलीस्ट ये तो मिलना चाहिए ना, बेसिक जो एमिनिटीज़ हैं, सैनिटेशन, इलेक्ट्रिसिटी, ये सब तो मिलना ही चाहिए। और श्रीलंका तो ये भी कह रहा है कि देखिए जब उन्नीस सौ छियानवे में मान लीजिए किसी की ज़मीन वापस ली गई तो वो कहीं और जाके बस गया, तो मान लीजिए पहले रहता था जिस सिटी का नाम है या फिर जिस जगह का नाम है, पहले कोई रहते थे ए जगह पे, डिस्प्लेस होने के बाद में रहते हैं बी जगह पे, तो अब, अब मान लीजिए जो माइनॉरिटीज़ हैं वो अपनी ज़मीन वापस करने की मांग कर रहे हैं ए जगह पे, लेकिन श्रीलंका की सरकार कहती है कि हम आपको एक ही जगह पे आपको ज़मीन तो वापस कर देंगे, लेकिन आप पिछले 20 सालों में जहां रह रहे थे वो ज़मीन आपको छोड़नी पड़ेगी। तो ये भी काइंड ऑफ देखिए जो डिमांड है श्रीलंकन गवर्नमेंट की, काइंड ऑफ एक प्रकार से मेच्योर डिमांड नहीं है। दूसरा, आ, काफ़ी तरह ऐसे गांव है जहां पे श्रीलंका की गवर्नमेंट प्रयास कर रही है कि जो वहां की मेजर कम्युनिटी है सिन्हाला, उनको बसा दिया जाए, यानी डेमोग्राफी में चेंज लाया जाए, ये भी कहीं ना कहीं कंसर्निंग इशू है। तो यही सेम इशू है। देखिए जो अप्रोच है वहां पे श्रीलंकन गवर्नमेंट की पीस मिल अप्रोच है, एडहोक अप्रोच है और आधे दिल से वो ये चीज़ कर रहे हैं। कोई एक प्रॉपर कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी नहीं है कि कब करेंगे, कैसे करेंगे और सुविधाएं कैसे वहां पे मुहैया करवाएंगे। तो इन सब बातों पे एक, एक साफ और ट्रांसपेरेंट अप्रोच होनी चाहिए। देखिए अगर आप मान लीजिए हाउसिंग स्कीम लेकर आ भी गए और वोकेशनल ट्रेनिंग आपने दे भी दी, लेकिन जो ब्रूटल और जो एक प्रकार से नरसंस हत्या हुई थी, जो वायलेंस हुआ था श्रीलंका जो माइनॉरिटीज के खिलाफ में वहां पे, उन जख्मों को कैसे आप भर पाएंगे? तो ये भी एक प्रकार से मेजर इशू है। ह्यूमन राइट्स के जो एब्यूजेस हुए थे वहां पे, उन इश्यूज पे भी आपको उनको जस्टिस मिलना चाहिए जिनके खिलाफ में इस तरह के एब्यूजेस हुए थे।
और एक प्रकार से देखिए लैंड और लाइवलीहुड की अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करना बहुत जरूरी है और सबसे महत्वपूर्ण है। और काइंड ऑफ देखिए ये जो बात है, ऐसा करके स्टेट कोई एहसान नहीं कर रहा है वहां पे तमिल और मुस्लिम माइनॉरिटीज के ऊपर में, ये स्टेट की ड्यूटी है और स्टेट को अपनी ड्यूटी बहुत आवश्यक रूप से फुलफिल करनी चाहिए। तो ये पूरा आर्टिकल था। चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ में। देखिए ट्रंप काफी तरह के स्टेप्स उठा रहे हैं वहां पे अपनी इकोनॉमी को रिवाइव करने के लिए। वो स्टेप्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैं आपको एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए देखिए रिसेशन है, कैसे हम इस आर्टिकल को यूज कर सकते हैं। अगर क्वेश्चन आता है ऐसे कि how if there is economy which is now in recession, how that economy can be revived. तो देखिए there are two steps in which that economy can be revived. First is public investment and second is private investment. मान लीजिए कोई इकोनॉमी अब अच्छे से काम नहीं कर रही है, डिमांड काफ़ी कम है, ग्रोथ रेट काफ़ी कम है, तो दो ढंग से हम उस इकोनॉमी को रिवाइव कर सकते हैं। एक है पब्लिक इन्वेस्टमेंट। पब्लिक इन्वेस्टमेंट कब होती है? जब देखिए सरकार काफ़ी खर्चा करती है, सरकार बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स चलाती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताता हूं, मान लीजिए सरकार ने कहा कि बड़े बड़े फ्लाईओवर बनाए जाएंगे, बड़े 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 ब्रिज बनाए जाएंगे, रोड्स बनाए जाएंगे, ये हुई सारी पब्लिक इन्वेस्टमेंट, क्योंकि सरकार ये सब बनाती है। अब देखिए बड़े बड़े जब ब्रिज बनेंगे, फ्लाईओवर्स बनेंगे, तो वहां पे ये सरकार की इन्वेस्टमेंट होगी और काफी एक प्रकार से सरकार खर्चा करेगी, एम्प्लॉयमेंट मिलेगी लोगों को, एम्प्लॉयमेंट मिलेगी तो उनके पास में पैसा आएगा, पैसा आएगा तो वो खर्चा करेंगे, खर्चा करेंगे तो डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो कंपनी ज़्यादा इस्टाब्लिश होएंगी। तो ये सब चीज़ें हैं, ये पूरा साइकिल चलता है। और डिमांड बढ़ेगी तो फिर जीडीपी बढ़ती है, ज़्यादा प्रोडक्शन होगी, तो ये सब कुछ है। और एक और जो दूसरी चीज़ है, जब इकोनॉमी को रिवाइव किया जा सकता है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट से। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट से कैसे? देखिए अब काफ़ी कुछ मान लीजिए टैक्स देना पड़ता है प्राइवेट कंपनीज को, तो इसलिए वो ज़्यादा इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट नहीं ला सकते, तो देश की जो है वो ग्रोथ रेट नहीं बढ़ेगी, ज़्यादा डिमांड नहीं बढ़ेगी, बिजनेस इस्टाब्लिश नहीं होंगे। लेकिन मान लीजिए पहले अगर किसी प्राइवेट कंपनी को दस परसेंट टैक्स देना पड़ता था हज़ार रुपये के ऊपर में, सिर्फ एक एग्जाम्पल मान रहे हैं, अब मान लीजिए सरकार ने वही टैक्स घटा के दस से एक परसेंट कर दिया, तो पहले दस हज़ार का दस परसेंट कितना होगा? सौ रुपये। और अब पहले देने पड़ते थे सौ रुपए, अब देने पड़ेंगे सिर्फ दस रुपए, तो नब्बे रुपए की बचत हुई, नब्बे रुपए की ज्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगी प्राइवेट कंपनीज। तो टैक्स कम करके भी प्राइवेट कंपनीज जो टैक्स देती हैं उसको कम करके भी इन्वेस्टमेंट को बूस्ट किया जा सकता है, देश की इकोनॉमी को रिवाइव किया जा सकता है। साइकिल सेम चलता है। मान लीजिए उनको कम टैक्स देना पड़ेगा प्राइवेट कंपनीज को, तो उनके पास में ज्यादा पैसा आएगा, इन्वेस्टमेंट करेंगी, वो इन्वेस्टमेंट करेंगी तो फिर से एम्प्लॉयमेंट आएगी, डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, जो, जो ग्रोथ रेट है वो बढ़ेगी, सारा साइकिल चलता है ये। और ईजियर नॉर्म्स, तो काइंड ऑफ ये प्राइवेट इन्वेस्टमेंट का पार्ट ही है। तो इस तरह से दो ढंग से वहां पे एक प्रकार से इकोनॉमी को रिवाइव किया जा सकता है। और जो अभी ट्रंप देश की इकोनॉमी को रिवाइव कर रहे हैं वो ज़्यादा इस पार्ट पर फोकस कर रहे हैं कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट वहां पे बढ़ाई जाए। काफ़ी तरह के स्टेप्स उन्होंने लिए, वहां पे टैक्स रिडक्शन उन्होंने किया वहां की कंपनीज का। तो और भी देखिए अब एक इश्यूज है जो हम इसको डिस्कस करते हैं। मान लीजिए अगर बहुत ज़्यादा टैक्स एग्जेम्पशन दे देती है कोई सरकार, तो इससे काफ़ी नुकसान भी तो होता है ना सरकार को। तो नुकसान होता है तो देखिए इकोनॉमिस्ट इस बात को कहते हैं कि देखिए नुकसान तो होता है, लेकिन जब ग्रोथ रेट अच्छी होएगी तो वो उस नुकसान को अपने आप ऑटोमेटिक फुलफिल कर देती है। अब मान लीजिए अब नब्बे रुपए ज़्यादा मिल रहे हैं प्राइवेट कंपनीज को, वो नब्बे रुपए का लॉस तो सरकार को ही हो रहा है ना, पहले ज़्यादा टैक्स उनको मिलता था। लेकिन इकोनॉमिस्ट ये कहते हैं कि देखिए नब्बे रुपए का अपना आप फायदा हो जाएगा जब ग्रोथ रेट बढ़ेगी। तो ये पूरा कंसेप्ट था इस चीज़ का। अगला जो आर्टिकल है देखिए कश्मीर अनरेस्ट से रिलेटेड है। राधा कुमार ने ये आर्टिकल लिखा है, मैं इनके बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिए 2010 के दौरान में भी कश्मीर में अनरेस्ट था, वहाँ पे स्टोन पेल्टिंग, पत्थरबाजी की घटनाएं काफ़ी ज़्यादा होती थी और काफ़ी इंस्टेबिलिटी थी उस समय भी। तो उस समय यूपीए की सरकार ने एक तीन सदस्यीय एक पैनल का गठन किया था, इंटरलोक्यूटर्स, जो कश्मीर और इंडिया के बीच में एक प्रकार से रिलेशंस कैसे इंप्रूव किया जाए वहाँ पे, उससे रिलेटेड था। <coughs> जो काइंड ऑफ एक ट्रस्ट डेफिसिट था उसको पाटने के लिए था। तो काफ़ी तरह के इन्होंने सॉल्यूशन सुझाए थे उस समय। वो बात अलग है कि इनके सजेशंस जो थे वो काफ़ी उनके ऊपर में काफ़ी फॉलोअप नहीं हुआ था। ना सिर्फ यूपीए की सरकार, इवन जो अभी प्रेजेंट गवर्नमेंट है उन्होंने भी काफ़ी कुछ संज्ञान में नहीं लिया जो इनके सजेशंस थे। तो उन्होंने ही ये आर्टिकल लिखा है, कुछ पॉइंट्स इसमें इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो ये कहते हैं कि देखिए एक बाइनरी क्रिएट हो गई है कश्मीरीज और रेस्ट ऑफ इंडिया के बीच में। कुछ लोग ऐसे हैं जो ये समझते हैं कि सारे के सारे जो कश्मीरीज हैं वो प्रो पाकिस्तानी हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो लोग ये समझते हैं कि सारे जो कश्मीरीज हैं वो वहाबी आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं या फिर पाकिस्तान को फॉलो करते हैं, तो ये बात कतई सही नहीं है। और जो कश्मीर के लोग हैं वो ये सोचते हैं कुछ कश्मीर के लोग जो रेस्ट ऑफ इंडिया यानी इंडिया के जो लोग हैं वो कम्युनिस्ट हैं, वो बिल्कुल सही नहीं है। तो दोनों की दोनों जो बाइनरी है वो गलत है। सिर्फ कुछ सेक्शंस ऐसे हैं जो कश्मीर के अंदर में है वो प्रो पाकिस्तानी हैं, और कुछ सेक्शन सिर्फ इंडिया के अंदर में, रेस्ट ऑफ इंडिया के अंदर में ऐसे हैं जो कम्युनिस्ट हैं। और लेकिन परसेप्शन ऐसी क्रिएट हो गई है जो कि वहां पे इंस्टेबिलिटी लाने में एक प्रकार से मददगार नहीं साबित हो रही है, बल्कि स्टेबिलिटी लाने में एक प्रकार से नुकसान पहुंचा रही है। लेकिन ऐसा क्यों हुआ है? देखिए जो परसेप्शन ऐसी क्रिएट हो गई है उसके लिए ना सिर्फ सोशल मीडिया बल्कि जो हमारी मेन स्ट्रीम मीडिया है वो भी कहीं ना कहीं जिम्मेदार है। और इससे दोनों तरफ में, कश्मीर के अंदर में भी और रेस्ट ऑफ इंडिया के अंदर में भी एक एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी का एक प्रकार से इमरजेंस हो रहा है जो कि सही नहीं है। अब आगे क्या है, देखिए ये कहते हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस में सब कुछ आते हैं, आर्मी भी आती है, सीआरपीएफ भी आती है, स्टेट पुलिस भी आती है। ये देखिए ये कहते हैं कि सिर्फ जो सिक्योरिटी फोर्सेस का चेहरा है वो विजिबल है कश्मीर के अंदर में, जबकि होना ये चाहिए कि जो भारत का लोकतंत्र है वो इतना ज़्यादा सुदृढ़ नहीं, नहीं बोलना आ रहा अभी फिलहाल। कहने का मतलब है कि जो भारत का लोकतंत्र का जो चेहरा है वो काफ़ी मजबूत है, वो चेहरा नहीं दिख पा रहा है कश्मीर के अंदर में। सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेस को देखते हैं वहां के लोग। तो ये कहते हैं कि देखिए जब सिक्योरिटी फोर्सेस सिचुएशन को इंप्रूव करने की बात करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा कई बार ह्यूमन राइट्स के एब्यूजेस भी होते हैं, जो कि देखिए हम एक प्रकार से सारी सिचुएशन को हैंडल नहीं कर सकते, सिक्योरिटी फोर्सेस को आप जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते, क्योंकि हाइब्रिड वार है। कहीं ना कहीं देखिए एक दो घटनाएं तो ऐसी होंगी, अगर देखिए दो हज़ार घटनाएं में आपने रिस्ट्रेंट रखा तो एक घटना तो ऐसी जरूर सामने आएगी जिसे वहां के जो प्रोपेगेंडिस्ट है यहाँ फिर या फिर जो पाकिस्तान के जो पब्लिक रिलेशन डिपार्टमेंट है जिसको बढ़ा चढ़ा के बताएगा। एग्जाम्पल के तौर पर देखिए भारत की जो आर्मी है उसको काफी डिसिप्लिन माना जाता है, लेकिन एक जो घटना सामने आई अभी ह्यूमन शील्ड को, ह्यूमन शील्ड की जो घटना सामने आई थी उसको इतना ज्यादा बढ़ा चढ़ा के बढ़ाया बताया जाएगा, जो कि बिल्कुल देखिए पाकिस्तान के प्रोपेगेंडिस्ट या फिर कश्मीर में जो प्रोपेगेंडिस्ट है वो ऐसा करते हैं। तो सिक्योरिटी फोर्सेस को आप एक लेवल के बाद में जिम्मेदार नहीं ठहरा ठहरा सकते। लेकिन मेन जो रिस्पॉन्सिबल है वो वो है वहां के विधायक, वहां के सिविल गवर्नमेंट। वो तो देखिए वहां पे दिख ही नहीं रही। एक ऑनेस्ट और अकाउंटेबल एडमिनिस्ट्रेशन होना चाहिए जो कि दिखना चाहिए, तभी तो ट्रस्ट आएगा। और ये कहते हैं कि देखिए जब जब पास्ट में हमारा अनुभव ऐसा है, जब जब पीस प्रोसेस लाने की प्रोसेस स्टार्ट हुई है, शांति लाने की जो प्रोसेस स्टार्ट हुई है, तब तब वायलेंस वहां पे कम हुआ है। और जो अभी एक उम्मीद थी, देखिए अभी अभी पिछले दिनों, पिछले एक दो साल हो गए जब से ये सत्ता आई है, पीडीपी और बीजेपी का अलायंस है वहां पे कश्मीर में। ये बात तो देखिए लिख तो नहीं सकते, लेकिन सिंपल हम अपने आंसर्स में तो ऐसे लिख सकते हैं कि काइंड ऑफ जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट है वो अकाउंटेबल होनी चाहिए। लेकिन एग्जाम्पल के तौर पे आपको पिक्चर समझाने के लिए बता रहा हूँ। देखिए पीडीपी है वो सॉफ्ट सेपरेटिस्ट है। सॉफ्ट सेपरेटिस्ट का मतलब पूरी तरह सेपरेटिस्ट नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत उनकी आइडियोलॉजी में इस तरह का एसेंस दिख जाता है। और बीजेपी तो आपको पता ही है, काइंड ऑफ आइडियोलॉजी जो है इनकी, काइंड ऑफ नेशनलिस्ट आइडियोलॉजी या फिर जो भी इनकी आइडियोलॉजी आपको पता है। देखिए अब ये काइंड ऑफ जो दो पोल्स थे, ये थे, अगर ये नॉर्थ पोल थे तो ये साउथ पोल थे। जम्मू जम्मू एंड कश्मीर की अगर बात करें तो देखिए जम्मू रीजन में बीजेपी का होल्ड था, ज़्यादातर जो विधायक जीत के आए जम्मू से, पीडीपी के ज़्यादातर विधायक जो जीत के आए कश्मीर में से। तो इन दोनों ने अलायंस इसलिए बनाया था तो काइंड ऑफ जो कश्मीर और जम्मू के बीच में जो एक प्रकार से बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हो गए हैं उनको पाटा जा सके। लेकिन देखिए ये कह रहे हैं कि हो गया उल्टा, काइंड ऑफ जो डिफरेंसेस हैं बल्कि और ज़्यादा बढ़ गए और इसलिए वहाँ पे एलियनेशन है वो और ज़्यादा आ गया। तो ज़रूरत ये है कि कश्मीर और जो जम्मू के जो दोनों पार्टीज रिप्रेजेंट कर रही हैं इनके पॉलिटिकल लीडर्स को बैठना होगा और जो पॉलिटिकल कमिटमेंट ये पूरा कर सकते हैं कम से कम उसको पूरा करना होगा, थो-, ताकि थोड़ा बहुत ट्रस्ट जो है वो बनाया जा सके। 2010 के एक्सपीरियंस हम क्या सीख सकते हैं? देखिए 2010 में भी काफ़ी ज़्यादा इंस्टेबिलिटी थी, इन्होंने अपनी रिपोर्ट्स दी थी तो काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। देखिए कहते हैं कि 2010 में मल्टी ट्रैक प्रोसेस स्टार्ट हुई, ह्यूमैनिटेरियन और पॉलिटिकल सभी चीज़ों पर बातचीत हुई और इन्होंने अपने सजेशंस में कहा कि सबसे पहले तो देखिए एंट्री एंटी इन्फिल्ट्रेशन ग्रिड आप बना दीजिए और फ़र्क कीजिए फर्स्ट टाइम जो पत्थरबाजी घटनाओं में संलिप्त होते हैं और रिंग लीडर्स जो बार बार एक प्रकार से इस पत्थरबाजी घटनाओं को बढ़ावा देते हैं, उन दोनों के बीच में सरकार को फ़र्क करना होगा। और क्योंकि देखिए जो फर्स्ट टाइम पत्थरबाजी घटनाओं में संलिप्त होते हैं ये वो लोग होते हैं जिनका माइंड वॉश किया जा सका होता है, माइंड वॉश किया जा चुका होता है। तो इन सबसे तो देखिए आपको पॉलिटिकल आइडियोलॉजी से टैकल करना होगा इन सब चीज़ों को, क्योंकि इसकी कोई लिमिट नहीं है। आपको जो पाकिस्तान का या फिर सेपरेटिस्ट का वहाँ पर जो प्रोपेगेंडा है उसको काउंटर करने के लिए स्टेप्स उठाने होंगे ताकि जो और ज़्यादा जो वहाँ के यूथ हैं वो पत्थरबाजी घटनाओं में एक प्रकार से शामिल ना हों। और देखिए फिर ये कहते हैं कि 2010 में जो सजेशन दिए गए थे अगर उन सबको अपनाया होता तो आज पॉलिटिकल यानी पॉलिटिकल बातचीत के लिए आज जो माहौल है वो काफ़ी उचित होता। लेकिन ना सिर्फ कांग्रेस की गवर्नमेंट ने बल्कि जो बीजेपी गवर्नमेंट ने आई उन्होंने 2010 के जो सजेशंस थे उन पर ध्यान नहीं दिया और उनको आगे नहीं ले जाया गया।
पाकिस्तान का रोल कितना है कश्मीर में इंस्टेबिलिटी लाने का? ये कहती हैं कि देखिए पाकिस्तान का रोल तो है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। पाकिस्तान तो उन्नीस सौ सैंतालीस से ही कोशिश कर रहा है कि कश्मीर में इंस्टेबिलिटी लाए जाए, लेकिन पाकिस्तान इंस्टेबिलिटी लाने में तब तक सक्षम नहीं हो पाता जब तक हमारी खुद की गलती नहीं होती। ये कहते हैं कि देखिए हम कहीं ना कहीं वहाँ पे जो एक प्रकार से एलिनेशन है, हम खुद ही वहाँ पे जिम्मेदार हैं। जब जब हमारी वहाँ पे कमजोरी होती है उसका पाकिस्तान भरपूर फायदा उठाता है। सबसे पहले तो देखिए कहते हैं कि इन सभी को जो डिबेट्स हैं, देखिए थोड़ा इस बात को आपको समझना होगा क्योंकि आप इस बात को समझ सकते हैं, आपके पास अभी एनालाइज, एनालिसिस की पावर है, काफ़ी कुछ आर्टिकल्स आपने एनालाइज कर चुके हैं तो आपको इस समस्या का पता है। देखिए कई बार जो इस तरह की आवाज़ें उठती हैं कि कश्मीर के लोगों को पाकिस्तान में भेज देना चाहिए, इवन कुछ लोग तो ऐसा भी कहते हैं कि कश्मीर के लोगों को दूर दराज तमिलनाडु के इलाकों में बसा दिया जाए। देखिए ये सब बातें ना कहीं ना कहीं जो खाई है वो और ज़्यादा पैदा करती हैं। जो ये समस्या है उसका सोल्यूशन कहीं ना कहीं पॉलिटिकल ही है। जो हमारी जो सेना है वहाँ की, वो कश्मीर की प्रॉब्लम है उसको रोक के रख सकती हैं और वो कर भी रही हैं। सत्तर साल हो गए आज कश्मीर को कोई हमसे छीन नहीं पाया, और कितने ही साल ले लीजिए, हजार साल, दो हजार, जब तक हमारी आर्मी वहाँ पे मौजूद है कश्मीर को कोई नहीं छीन पाएगा। लेकिन समस्या का जो हल है वो पॉलिटिकल ही है, ये बात समझनी होगी और ऐसा हम अपने आंसर में लिख भी सकते हैं और ये बिल्कुल उचित पॉइंट है। तो देखिए ये सब बातों से हमें बचना चाहिए। जो इवन पार्टी के जो स्पोक्स पर्सन है वो भी ये बात करते हैं कि कश्मीरियों को भेज देना चाहिए, नहीं, ये इन सब चीज़ों से तो देखिए एलिनेशन बल्कि और ज़्यादा बढ़ता है। तो वे फॉरवर्ड में क्या आता है? वे फॉरवर्ड में देखिए पॉलिटिकल डायलॉग जल्द से जल्द स्टार्ट करना चाहिए और वायलेंस किसी भी समस्या का समाधान नहीं है। और जिसे वहाँ की जो पीडीपी की अभी चीफ मिनिस्टर हैं, पीडीपी और बीजेपी के जो गठबंधन है उनके चीफ मिनिस्टर हैं जो महबूबा मुफ्ती, उन्होंने एक बात कही थी, देखिए जब तक स्टेबिलिटी नहीं आएगी तब तक बातचीत नहीं हो सकती। तो आर्टिकल कहता है कि देखिए जब तक दोनों चीज़ें साथ साथ चलनी चाहिए और इंतजार नहीं करना चाहिए। और आर्टिकल इस बात का भी सपोर्ट करता है कि देखिए गवर्नमेंट का फिलहाल का स्टैंड ये है सेंट्रल गवर्नमेंट का कि वो सेपरेटिस्ट से बातचीत नहीं करेंगे। सेपरेटिस्ट में कौन कौन आते हैं? हुर्रियत आती है, जे एल जे के एल एफ आते हैं, एलाइड ग्रुप्स आते हैं। तो आर्टिकल कहता है कि देखिए बातचीत तो दुश्मनों के साथ, मतलब ओपोनेंट्स के विरोधियों के साथ ही तो होती है। तो बातचीत देखिए दोस्तों के साथ बातचीत हुई तो क्या बातचीत हुई? तो ये कहती है कि देखिए वाजपेयी जी ने भी बातचीत करी थी सेपरेटिस्ट ग्रुप्स के साथ में, तो अभी की सरकार को भी बातचीत करनी चाहिए, आर्टिकल ऐसा कहता है। आर्टिकल कहता है कि वाजपेयी जी की जो स्ट्रेटजी थी वो काफ़ी अच्छी थी, उन्होंने सेपरेटिस्ट का एक प्रकार से ब्रिज की तरह इस्तेमाल किया था भारत और पाकिस्तान के बीच में बातचीत के लिए, और अभी की सरकार भी ऐसा कर सकती है। और बातचीत ये कहते हैं कि देखिए अगर हुर्रियत एक प्रकार से ब्रिज का रोल निभाएगा इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, हुर्रियत यानी जो सेपरेटिस्ट ग्रुप्स हैं वो, तो देखिए वो कहते हैं कि पाकिस्तान के ऊपर भी दबाव बढ़ेगा और पाकिस्तान उनकी बात को कभी भी इंकार नहीं कर सकता, तो पाकिस्तान भी प्रेशर में आ जाएगा। और इवन यूपीए और जो वाजपेयी जी थे उन्होंने, उनकी सरकार ने भी बातचीत की थी, तो अभी की सरकार को भी ऐसा स्टेप्स उठाना चाहिए, एसेंस यही निकलता है।
और क्या बात है, और यही बात है कि देखिए काइंड ऑफ वही बात, सेम बात की फोर्स जो है उसको काफ़ी लंबे समय तक इस्तेमाल नहीं किया जा सकता और सभी कश्मीरीज को एक प्रकार से डिमोन या फिर शैतान बना के दिखाना जो पार्टीज हैं उनके स्पोक्स पर्सन यानी प्रवक्ताओं के द्वारा यो भी बिल्कुल उचित नहीं है। इससे तो देखिए डिफरेंसेस और ज़्यादा बढ़ते हैं। तो कहीं ना सुप्रीम कोर्ट से एक उम्मीद है कहीं ना कहीं कि वो एक स्टेप उठाएंगे ताकि बातचीत का रास्ता साफ हो सके। उससे पहले ह्यूमन राइट्स के जो एब्यूजेज हैं उनको भी एड्रेस करना होगा। तो ये पूरा आर्टिकल था। अगला जो आर्टिकल है देखिए वो Real Estate Act से रिलेटेड है। क्या है इस एक्ट में, पहले कुछ पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। देखिए जो सबसे पहले तो देखिए ये एक्ट किस पे लागू होगा, कम से कम 500 स्क्वायर मीटर स्क्वायर सेंटीमीटर का एरिया होना चाहिए, तब जाके ये प्रोजेक्ट जो एक्ट है वो एप्लीकेबल होगा। और कम से कम 8 अपार्टमेंट्स होने चाहिए उस प्रोजेक्ट में। मान लीजिए एक बिल्डिंग बनी और इस पे Real Estate Act लागू होगा या नहीं होगा, तो उसके लिए दो कंडीशंस फुलफिल होना जरूरी है। एक तो 8 अपार्टमेंट्स कम से कम होने चाहिए, दूसरा जो एरिया है वो 500 स्क्वायर सेंटीमीटर का होना चाहिए। अब देखिए इसमें क्या है, इस एक्ट में पॉइंट्स क्या क्या हैं। एक अलग से एस्क्रो अकाउंट बनाना होगा जिसमें 70% पैसा जमा होगा। तो बिल्डर क्या करते हैं, देखिए पहले पैसा इकट्ठा कर लेते हैं लेकिन बाद में उस पैसे को कहीं और यूज कर लेते हैं। तो अब सरकार ने इस एक्ट के अंदर में कहा कि जो भी बिल्डर प्रोजेक्ट बना रहे हैं उनको एक अलग से अकाउंट बनाना होगा जिसमें जो पैसा उन्होंने इकट्ठा किया है, जिन्होंने भी अपना फ्लैट खरीदा है, वो सारा पैसा एक अकाउंट में जमा होगा। एस्क्रो अकाउंट का नाम इसे दिया जाएगा और सत्तर पैसा, सत्तर परसेंट जो इसका पैसा है वो इसी प्रोजेक्ट्स के लिए यूज होगा। और काफ़ी ज़्यादा क्लैरिटी भी इस एक्ट में आई है कारपेट एरिया से रिलेटेड। कारपेट एरिया क्या होता है, मान लीजिए ये है, ये जो प्रोजेक्ट जो भी अपार्टमेंट है या फिर जो भी फ्लैट है वो है। तो अब देखिए काफ़ी सारे की दीवार भी तो होती है ना ये, यहाँ पे अगर दीवारों को छोड़ दिया जाए फ्लैट के अंदर में तो जो एरिया बचता है, मान लीजिए यहाँ पे फ्लोर है, जो फर्श है, वो फर्श वाले एरिया को कहते हैं कारपेट एरिया। तो इस पे काफ़ी ट्रांसपेरेंसी आई है और काफ़ी सारे पनिशमेंट का प्रावधान है कि अगर मान लीजिए ऐसा नहीं हो कि बिल्डर ने प्रोजेक्ट बनाना दे दिया और एक साल के अंदर अंदर में उस वहाँ पे स्ट्रक्चरल डिफेक्ट्स आ गए, सीलन आ गई या फिर दरारें आ गई, तो ये सब बातों के लिए देखिए बिल्डर रिस्पॉन्सिबल होगा 5 सालों के लिए, ऐसा भी एक्ट में प्रावधान है। कंसेंट क्लास, लेकिन कई बार क्या होता है देखिए बिल्डर काफ़ी चालाकी करते हैं, पहले दिखाते कुछ और हैं कस्टमर्स को, लेकिन जब देखिए प्रोजेक्ट बनने की बारी आती है तो कुछ और वो कर देते हैं। तो अब प्रोजेक्ट ने कहा कि देखिए अगर मान लीजिए बिल्डर कुछ ऐसा चेंज करना चाहता है प्रोजेक्ट में, तो उनको जिन लोगों ने कस्टमर्स ने प्रोजेक्ट खरीदा है, अपना अपार्टमेंट खरीदा है वहां पे, उनसे एक प्रकार से अनुमति लेनी होगी, कंसेंट लेनी होगी, तभी कुछ चेंज किया जा सकता है मेन प्रोजेक्ट में। और इस एक्ट के अंतर्गत ही एक रेरा, एक अथॉरिटी का निर्माण किया जाएगा जिसका नाम होगा रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी, जो इन सभी चीज़ों को रेगुलेट करेगी। और बिल्डर को इस रेरा वेबसाइट पे हर 3 महीनों में प्रोजेक्ट स्टेटस की रिपोर्ट डालनी होगी कि प्रोजेक्ट अभी कितना दूर, कितना कंप्लीट हो चुका है।
और एक एपिलेट ट्रिब्यूनल्स का भी प्रावधान है जो कि फास्ट ट्रैक बेसिस पे अगर कोई शिकायतें हैं किसी को भी, बिल्डर को सरकार से या फिर इन सब चीज़ों को कस्टमर्स को भी बिल्डर से, तो उन सब चीज़ों का समाधान करेगा ये रियल एस्टेट एपिलेट ट्रिब्यूनल। तो काफ़ी अच्छे पॉइंट्स हैं। और ये भी कहा गया कि जो भी प्रोजेक्ट्स हैं उनको रजिस्टर करना होगा, ये तो सबसे बेसिक पॉइंट है, सबसे पहले होना चाहिए। सभी प्रोजेक्ट्स को रजिस्टर करना होगा, रियल एस्टेट एजेंट्स हैं उनको भी रजिस्टर करना होगा रीरा जो ये रेगुलेटिंग अथॉरिटी है उनके अंडर में। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस एक्ट के। तो फायदे क्या होंगे? फायदे तो देखिए सिंपल से फायदे होंगे, ट्रांसपेरेंसी आएगी, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, बिल्डर को भी फायदा होगा। बिल्डर को फायदा ये होगा कि ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आएगी और सिंगल रेगुलेटर भी हो जाएगा। तो ये सब जो बेसिक पॉइंट्स होते हैं कि क्या क्या फ़ायदे होंगे, ज़्यादा पारदर्शिता आएगी, अकाउंटेबिलिटी बढ़ेगी, कस्टमर्स को फ़ायदा होगा और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आएगी। अब देखिए कहते हैं कि जो रियल एस्टेट सेक्टर है काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्टर है देश की जीडीपी के लिए, सिक्स परसेंट इनका कंट्रीब्यूशन रहता है। और आगे क्या है, तो अब देखिए ये तो हमने बेसिक पॉइंट्स जाने। अब क्या हुआ है, देखिए एक्ट तो ये पहले पास हो चुका था, लेकिन अब चूंकि देखिए जो लैंड है ये स्टेट सब्जेक्ट के अंदर में आता है, तो अब जो बानवे सेक्शंस थे इस एक्ट के उसमें से 69 को नोटिफाई किया जा चुका है। यानी अब सेंट्रल ने इनको नोटिफाई कर दिया है, क्यों चूंकि ये लैंड, लैंड जो है वो स्टेट के अंडर में आता है, तो अब स्टेट गवर्नमेंट्स के जिम्मेदारी है कि वो इस 69 एक्ट्स को जो कि बानवे सेक्शंस में से जो 69 नोटिफाई हो चुके हैं उनको जल्द से जल्द इंप्लीमेंट करने अपने स्टेट के अंदर में। और अब क्या है इसके अनुसार देखिए अब स्टेट को जो इंप्लीमेंट करना है एक साल के अंदर अंदर में इनको रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी का निर्माण करना होगा रेगुलेशन के लिए, और इसके साथ साथ एपिलेट ट्रिब्यूनल्स है, रियल एस्टेट एपिलेट ट्रिब्यूनल्स, उनका भी निर्माण करना होगा। देखिए कुछ क्रिटिसिज्म्स भी हैं। क्रिटिसिज्म्स क्या हैं, फंड्स की काफ़ी कमी होती है बिल्डर्स के पास में, और कहने की बात है कि सिंगल रेगुलेटर हो जाएगा, ऐसा ना हो कि ये जो एक्ट वो सिर्फ पेपर्स पर लागू हो और मल्टी रेगुलेटर्स भी वो मेंटेन रहे, यानी बल्कि इससे क्या होगा कि एक रेगुलेटर है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा, बल्कि और ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा वहाँ के बिल्डर्स को। तो कागजों में नहीं बल्कि प्रैक्टिकली भी सिंगल रेगुलेटर होना चाहिए और जो फंड्स हैं वो इनको मिलने चाहिए बिल्डर्स को, ताकि वो प्रोजेक्ट को आगे ले जा सकें। और बिल्डर्स कहते हैं कि देखिए बहुत इनको डिले का सामना करना पड़ता है, सरकार की तरफ से डिले होता है, लेबर की शॉर्टेज काफ़ी ज़्यादा होती है, इतनी ज़्यादा हंड्रेड परसेंट एफ डी I allow कर दी गई है, तो इंटरनेशनल मनी काफ़ी ज़्यादा आ गई है इस रियल एस्टेट के एक प्रकार से सेक्टर में। और कई बार तो ऐसा होता है कि आपस में बिल्डर्स का कंपटीशन रहता है, कंपटीशन ये रहता है कि जल्द से जल्द ये बिना इवन लैंड को कंसोलिडेट किया ही, यानी लैंड को खरीदे बिना ही ये नए प्रोजेक्ट की घोषणा कर देते हैं और बाद में इनको लैंड नहीं मिल पाता, जिससे काफ़ी मुश्किलें पैदा हो जाती हैं, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड ये पूरा मैटर हो जाता है। और ये बाद में कहते हैं कि देखिए बाईस सेक्शंस को अभी भी नोटिफाई नहीं किया गया है, जिनमें काफ़ी तरह की चीज़ें हैं, जैसे राइट्स और ड्यूटीज़ क्या हैं एलओटीज़ के जिनको अलॉटमेंट हुई है, रिकवरी कैसे किया जाए इंटरेस्ट के ऊपर में, ये सब चीज़ों पे अभी भी काफ़ी कुछ क्लैरिटी होना बाकी है, इनको इंप्लीमेंट किया जाना बाकी है।
वे फॉरवर्ड में क्या आता है? वे फॉरवर्ड में आता है कि देखिए काफ़ी तरह का डिले हुआ इस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करने में और एक प्रकार से ये सही था क्योंकि बिल्डर्स को पता लग गया कि क्या ये एक्ट है और इसलिए उनको समझने का समय मिल गया। लेकिन अब, अब जबकि इसे इंप्लीमेंट करने की बारी आई है तो इसे ठीक से इंप्लीमेंट करना बहुत जरूरी है। स्टेट्स के ऊपर में अब जिम्मेदारी है कि जल्द से जल्द इसको अच्छे ढंग से इंप्लीमेंट करें और इंडस्ट्री का स्टेटस भी दिया जाना चाहिए रियल एस्टेट को, क्योंकि देखिए इंडस्ट्री का स्टेटस जब मिलता है तो लोन मिलना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। तो ये पूरा आर्टिकल था। तो आज के डिस्कशन में बस इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.